आज की कहानी है चालाक लोमड़ी और बकरी की कहानी। Clever fox and goat story in hindi. बहुत ही पुरानी कहानी में कहानी भी है। एक बार की बात है, कहीं दूर किसी जंगल में एक बार काफ़ी गर्मी पड़ रही थी। जंगल के छोटे तालाब सूख सूखने चले थे। एक लोमड़ी जो उस जंगल में थी रहती थी, उसको काफ़ी ज़्यादा उसको काफ़ी ज़्यादा प्यास लगी प्यास लगी थी। वो वह पानी को इधर उधर खोज रही थी। तभी उसे एक कुआँ दिखाई दिया। जब वो लोमड़ी उस कुएँ के पास पहुँची और उसके अंदर झाँक कर देखा तो उसे उस कुएँ में पानी दिखा दिख गया। तभी उसका पैर फिसल गया और वो कुएँ में जा गिरी। वह कुएँ में गिरा गिर गिरने के बाद रोने लगी और सोचने लगी कि अब वह बाहर कैसे निकलेंगी। तभी उसकी आवाज़ तभी उसको आवाज़ एक बकरी की सुनाई दी। ये बकरी उसी कुएँ के पास से जा रही थी। आवाज़ सुनने के बाद बकरी को आवाज़ सुनने के बाद बकरी ने कुएँ में देखा। जब उसने कुएँ में देखा तो उस उसे उस कुएँ के पानी में लोमड़ी नजर आई। बकरी ने कहा, लोमड़ी बहन, तुम इस कुएँ में क्या कर रही हो? इस पर लोमड़ी के दिमाग में एक योजना बनी। लोमड़ी के दिमाग में एक आइडिया बन गया। इस लोमड़ी ने बकरी से कहा, बाहर काफ़ी गर्मी है, इसलिए मैं इस कुएँ के अंदर हूँ और इसके साथ ही इस कुएँ का पानी काफ़ी ठंडा और मीठा है। अगर तुमको यकीन ना हो तो तुम खुद आकर देख लो। ये बात सुन सुनकर बकरी ने कुछ ना सब कुछ ना जाने समझने की कोशिश नहीं की। बकरी ने कुछ समझने की कोशिश की ही नहीं, वो तुरंत उस कुएँ में कूद गई। कुएँ में कूदने के बाद उसने कुएँ का पानी पिया। कुएँ का पानी सच में बहुत मीठा था। इसके बाद बकरी ने लोमड़ी से कहा, बहन, हम बाहर कैसे निकलेंगे? इस पर लोमड़ी ने कहा, पहले तुम मुझे सहारा दे दो ताकि मैं बाहर निकल जाऊँ, फिर मैं तुम्हें बाहर निकाल लूँगी।
इस बात पर बकरी तैयार हो गई। इस तरह वह चालाक लोमड़ी Clever fox उसे उस कुएँ से बाहर आ गई। बकरी ने आवाज़ दिया, बहन मुझे भी बाहर निकालो। इस पर लोमड़ी ने कहा, मैं तुम्हें बाहर कैसे निकालूं? तुम्हें कुएँ के अंदर जाने से पहले ये सोचना चाहिए था कि ये, ये चाहिए था कि लोमड़ी वहाँ से निकल गई और बकरी कुएँ के अंदर रोने लगी। बकरी जो है बेचारी कुएँ के अंदर रोने लगी। आखिरी में कहानी से हमें सीख मिलती है कि हम हमेशा किसी के कहने पर नहीं नहीं करना चाहिए। किसी भी काम को करने से पहले उसके बारे में सोचना और समझना ज़रूरी होता है। ओके दोस्तों, हैव अ नाइस डे, खुश रहो। मेरे GODDMESSAGETUBER को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करना मत भूलना। मैं आगे और इंस्पायरेशनल, मोटिवेशनल और सक्सेस के बारे में आपके पास कहानी लाता रहूँगा। ओके दोस्तों, हैव अ नाइस डे, खुश रहो।